अप्रेजल का मौसम चल रहा है दोस्तों, बड़ी सालरी तो आएगी ही उसके साथ साथ एरियर बोनस भी आएगे तो क्यों ना इन एक्स्ट्रा पैसो को शॉपिंग और पाटी में उडाने की जगा उसे सही और सुरक्षित जगा पर जमा किया जाए इससे पैसा तो सेफ रहेगा ही, हर साल उस पर अच्छा खासा इंटरस्ट भी मिलता रहेगा हेलो, मेरा नाम है मेधा और आप देख रहे हैं जोश्मन असल में मैं बीते दिनों सरकारी बॉंड्स के बारे में पढ़ रही थी तब ही मुझे पता चला RBI के एक बॉंड के बारे में इस बॉंड का नाम है RBI Floating Rate Savings Bond बोलचाल में इसको RBI Flexi Bond भी बोल देते हैं इस बॉंड के बारे में पता चला तो मुझे लगा कि क्यों ना अपने दर्शुकों के साथ भी इस जानकारी को शेयर किया जाए कई सारे बॉंड और सिक्योरिटी सरकार और रिजर्व बैंक जारी करते हैं ये किस-किस तरह के बॉंड होते हैं इसे लेकर हमने हाल ही में एक वीडियो बनाया था उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चाहे तो आप देख लीजेगा RBI ने साल 2020 में इस फ्लोटिंग रेट बॉंड को जारी किया था आमतोर पर जो बॉंड सरकारे जारी करती हैं उनमें इंट्रास्ट रेट फिक्स्ड होते हैं पर इस बॉंड में इंट्रास्ट रेट हर छे महीने में बदल जाता है हर साल 1 जन्वरी और 1 जुलाई को RBI इस बॉंड के लिए इंट्रास्ट रेट जारी करता है इंट्रास्ट रेट के बदलते रहने की बज़ा से ही इसे फ्लोटिंग रेट बॉंड कहा जाता है RBI FRSB 2020 टैक्सिबल ये इस बॉंड का पूरा नाम है इसका मतलब है कि ये बॉंड 2020 में जारी किया गया था और इस पर मिलने वाली इंट्रास्ट पर टैक्स लगता है आपको बता दें कि इस थिमाही के लिए इस बॉंड का इंट्रास्ट रेट 8.05% है पहली बार ऐसा हुआ है कि इस बॉंड की इंट्रास्ट रेट ने 8% का आकड़ा पार किया है अब चलिए इस बॉंड से जुड़े कुछ सवालों की जवाब जान लेते हैं इससे बॉंड को लेकर हमें थोड़ी clarity मिलेगी पहला सवाल RBI FRB 2020 का इंट्रास्ट रेट किस आधार पर तैं होता है इस बॉंड का इंट्रास्ट रेट पोस्ट ओफिस के National Savings Certificate यानी NAC से जुड़ा हुआ है फॉर्मला ये है कि RBI इस बॉंड पर NAC से 0.035% ज्यादा इंट्रास्ट देगा NAC के इंट्रास्ट रेट हर तीन महीने में बदरते है जुलाई सितंबर क्वाटर के लिए NAC का इंट्रास्ट रेट 7.7% है जिस भी तारीख पर RBI floating rate savings bond का इंट्रास्ट रेट जारी होता है उस तारीख पर NAC का जो भी इंट्रास्ट होगा उससे 0.35% ज्यादा इंट्रास्ट इस bond के लिए जारी किया जाता है अगर NAC के rate बढ़ते हैं तो इस bond के भी बढ़ेंगे अगर उसके rate घटते हैं तो इस bond के भी घटेंगे ये इंट्रास्ट साल में दो बार यानी पहली जुलाई और पहली जन्वरी को bond holders के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिये जाते हैं RBA FRB 2020 का lock-in period क्या है? Lock-in period के मामले में ये bond थोड़ा patience चेक करता है 7 साल का lock-in period है लेकिन senior citizen के लिए lock-in period में थोड़ी छूट है 60 से 70 साल के senior citizens 6 साल में, 70 से 80 साल के senior citizens 5 साल में और 80 साल के उपर के senior citizen 4 साल में अपने पैसे निकाल सकते हैं कितने पैसे RBA FRB 2020 में आप लगा सकते हैं? इस bond में आप minimum 1000 रुपे और उसके उपर 1000 रुपे के multiple में जैसे 2000, 4000, 10,000 रुपे लगा सकते हैं इस bond में अधिक्तम रकम की कोई limit नहीं है, आप कितना भी पैसे इसमें लगा सकते हैं FD, NSE जैसे saving schemes की तुल्ना में क्या RBI, FRB 2020 बहतर है? Interest rates को देखें तो popular banks की तुल्ना में ये bond promising लगता है जहां banks 7% तक का अधिक्तम interest देते हैं, वहीं ये bond 8.05% interest दे रहा है हाला कि अगर आप small finance bank से तुल्ना करेंगे, तो उसमें अधिक्तम interest 9% तक का भी हो चकता है इसके साथ ही अगर इसकी तुल्ना national saving certificate या post office की monthly income scheme से की जाए तो भी इसमें interest जादा मिलता है हाला कि fixed deposit में आपके पास ही सहूलियत होती है कि आप उसका duration चुन सकते है ये आपके उपर है कि आप कितने समय के लिए पैसे FD में दाना चाते हैं इसके साथ ही FD में रखे पैसे पर compound interest मिलता है माने interest principal amount में जुड़ता जाता है और उस पर भी interest बनता जाता है वही NAC की बात करें तो उसमें lock-in period 5 साल ही होता है और उसमें भी compound interest ही मिलता है और क्या conditions हैं? कई सरकारी bonds जैसे sovereign gold bond के against loan लिया जा सकता है लेकिन इस bond को loan के collateral के तौर पर नहीं रखा जा सकता है अब आता है सबसे ज़रुरी सवाल कि किन लोगों के लिए इस bond में invest करना सही है? interest rate के लिहाज से देखें तो इतना high interest देने वाली scheme senior citizen के लिए तो है जैसे post office का senior citizen saving account 8.2% interest देता है हाला कि आम लोगों के लिए इतना high yield वाली scheme कमी होती है तो अगर आपके पास extra cash है जिसकी जरुरत आपको अगली 7-8 साल तक नहीं होने वाली है जिससे आप सुरक्षित जगा पर रखना चाहते हैं और जिससे आप अपनी regular income का source भी बनाए रखना चाहते हैं तो आप इस bond में पैसे लगा सकते हैं कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें जरूर बताईएगा देखते रहे हैं जोश्मनी शुक्रिया